नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल जरधारी क्लासेज में दोस्तों तो फाइनली यहाँ पे कुमाओं विश्विद्याले नेनिताल की तरफ से B.A.R. 2020-21 के लिए इंटरेस एक्जाइम के आवेजन फों में आपे जारी कर दे गए हैं और दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि इस बार कुमाओं विश्विद्याले इस बार भी इंटरेस एक्जाम के बेस पे ही B.A.R. 2020-21 के लिए यहाँ पे आवेजन परिकरे यहाँ पे मांगी गई है कुलना के यहाँ पे इंटरेस एक्जाम होने वाला है क्योंकि कई बार क्यास लगाए जारते कि कुमाओं विश्विद्याल जैसी कि गड़वाल उनुविश्टी के बात करें है H.N.B. उनुविश्टी के तो वहाँ पे मेरिट के बेस पे एडमिसन होंगे B.A.R. 2020-21 में जबकि कुमाओं विश्हिदल ने साफ साफ कही दिया है कि वह इंटरेस एक्जाम कराएंगे और यहाँ पर इन्होंने ओनलाइन आविधन फॉर्म जारी कर दिए है और आपका अक्टोबर बात बात डूबए तो मैं एक एक करके आपको पूरी डिटेल्स यहां पर बताऊंगा ही कितनी यहां पर आपको फॉर्म बनना है कब से कब तक फॉर्म बनना है कब एक्जाम होगा और जो हो गया या इंट्रेस एक्जाम जो होगा उसमें किते नमर के कौन-कौन से सब्जक्ट यहां पर क्वेशन आएंगे क्या क्वेशन आपसे पूछे जाएंगे और साथ सुलक कितना आपको यहां पर पड़ेगा तो जो भी यहां पर सभी वीडियो को आप अंतक जरूर दिखाए क्योंकि बहुत ही महत्यपूर्ण बिंदू यहां पर आपको बताने वाल जब आप कुमाओं विश्विद्यालाय का भी एड फॉम भरोगे उसके बाद यहां पर आप दे सकते हो विवरां ठीक है ओनलाइन आविजन पत्र या परिक्षा सुलक जमा करने के जो तीथी है तो प्रारम तीस सितंबर से यहां पर यहां से स्टार्ट होगी आप फॉम ब तो यह तो यहां पर इंटर्स एक्जाम होगा अब देखो परवेश प्रक्रिया ठीक है तो परवेश प्रक्रिया कुमाओं विश्वर के तहत संचलीद बीएड पाठिकरम में परवेश हेतो परवेश प्रक्रियसा आईउस की जाएगी जिसमें प्राप्त अंगों अधिमा प्रिक्षार्ती ओनलाइन पत्र भरने से पूर सुनिक्सित कर लेंगी प्रवेस नियम 3.2 को पूर्ण करता है इसके अंद्रगत सामान सरणी के प्रवेस अर्थिक को अनिवायर रूप से नियूंतम 50% अंकों के साथ इसनातक अथ्वा इसनातकोर अब दोको इसमें एक चीज़ आपको पॉइंट करने कई इसनातक में तो कम परसेंट होते हैं लेकि 50% मार्क हैं तो आप इसको एपलाई कर सकते और प्रवेस के परसेंटेज आप की प्लस परसेंट है इस नातकोर में ठीक है जिनकी इसनातक में है वह इसनातक के बाद कि है यहां तक की 49.99% मानिया नहीं होगा तो जनरल वालों के लिए ठीक है 50% आपका कम से कम होना चीज़ यूजी अत्वा PG में बागी जो other category वाले होंगे अनुसूचित जाते हो गया अनुसूचित जन जाते हो गया और अन्य पिसला वर्ग ओबीसी ठीक है उनके लिए 45% marks चीए इस नातकोर अत्वा इस नातक में ठीक है तो 45% marks हो गया category वालों के लिए और जनरल वालों के लिए 50% मार्क्स उनके लिए अनिवार्य होना चीए यह जी आपको ध्यान रखनी है साथ जिनका क्या भी जो अपेरिंग में है ठीक है यानि जो क्या होंगे यूजी उनका लास सेमिस्टर है अपेरिंग में माने है उनका final semester वाले है ठीक है तो बीड यूजी आपको complete होना ही चीए जो अपेरिंग महीं है जो final semester उनके अभी marks seat नहीं आया तो वह वी इस form को भढ़ सकते है अपेरिंग परिक्षार्ती beard में परविच के लिए आविजन कर सकते हैं जो फाइनल सेमेस्टर वाले हैं लेकिन जब येड में एंड मिसन सुरू होंगे तब तक उनकी मार्क सीट खेर आजाएगी वहां पर आपको दिखानी जरूरी है कि आप ग्रशन में पास हो चुके हैं आपने पास आउट कर दिया है 50% मार्क जन्रावलों के लिए और 45% मार्क के साथ अधर केटेगरी वालों ने ठीक है तो अपेरिंग वाले भी इसको वर्सक्ति जो लाश्ट सेमेस्टर वाले हैं यूजी वाले कि उनका मनला उन्होंने इंट्रेस घ्राम उनके अच्छे खासे नंबर आगए फिर अगर अपेरिंग इस ड्रेंट है जो उनका फाइनल मार्क सेट अगर अच्छी नहीं रहती है मनला वह ग्रेशन कंप्लीट नहीं करते इस साल तो उनको क्या करना पड़ेगा उनका एड् अग्रेशन ले लिया और तब आपके उसकी आरी है और वहां पर आप क्या नहीं हो रहें माला कंप्लीट पास नहीं हो रहे तो फिर दस परसेंट क्या होगी वहां पर यूद्ध में जम्होंगी और बाकि आपको वापिस दी जाएगी आपने फिस वहां पर समिट कर लिए एडमिसन में ठीक है वैसे तो एडमिसन तभी होगा जब आपकी फाइनल सेमेशर की मार्क सीट आ जाएगी लेकिन पॉइंट दे रहा है इसलिम आपको यहां पर बता रहा हूं बाकि यहां पर देशकते हो बीयड़ पूर्ण रोपसे रेगुलर कोड़ से ठीक है तो कंप्ले लगाज पाली में होता कि है अंधी अंधीम से तो हिंधी कर सकते हो और इंग्लिस मीड़म के आप तो आप और घॉप अपको आप टिर सेंग्विशन आजाएगा पेंताली लेंगे मैं यहां परुआप को इसमें हिंदी के लिए या मरज जोह लेंगोश टेस्ट है पचास अंकों का होगा पचास प्रिश्ण आपको करने हैं उसके बाद क्या है तो बी वाला पॉर्चन है भाग उनका ठीक है जनल नोलेज एंड रिजिनिंग चेस्ट होगा पैनतारिस मिनट दे जाएंगे पचास अंकों का अगरे प्रकार जो भाग दो हो है उसमें कहें एप्रिट्ट्ट्ट टेस्ट पोसे जाएगा पैनतारिस मिनट सो अंकों का होगा पचास प्रिश्ण होंगे ठीक है और सो अंक का यह होगा और उसके बाद जो डी वाला पॉर्चन है भाग दो का वह है यह ओप्शनल पेपर है अब सामवाने वर्च के लिए जो भाग वाने उसमें सो में से चालिस अंक कम से कम उन्हें लाने होगे जबकि दोसो में से यहाँ पर असी अंक कम से कम उन्हें लाने होंगे तब आप इंटरेस्स अंक में आप पास मानगे जाओगे और जब आप इंटरेस्स पीछाम में पास मानों जाओगे तभी आप किसी भी जो इसकनर कोई प्राइवेट्ट यूनिवरस्टी आती होगी उससे आप भी- जो भागवन है 100 में से 40 number minimum और 200 में से 80 number minimum ठीक है मेक्जिम आप कितने मिला सकते हो जब कि अधर केटेगरी वाले हैं उनके लिए जो भागवन 100 में से 27 number उनको लाने जरूरी है जब कि जो भाग 2A याने 200 में से उनको 54 अंक लाने जरूरी है तब वहाँ पर पास माने जाएंगे इंटरस एक्जामे यानि आपने minimum qualification number complete करते हैं वहाँ minimum qualification number आपने प्राप्ट कर रहे हैं अब आप एडिमसन ले सकते हो बागे जितने ज़्यादा number आपके होंगे उतना ज़्यादा आपको benefit होगा आपको government college प्राप्ट होगा बाकी आरक्षण की निती वही होगी जो होती है ठीक है तो यहां पर देखो परवेश में आरक्षण वर्तमान में लागू सासनादेश के तायज बीएड कक्षा में आरक्षण के लिए नियम निमनानुसार है तो समस्त मूल प्रमान पत्र आपको एक तो जमा करने होंगे जब वहां पर यूनिवर्स्टी मांगे ठीक है बाकि शीटों की संख्या आपको समयबाद वेफसायट पर वेसे अपडेट किया जाएगा शीटों की संख्या और यहां पर है अब देखो वेटेज ये जानना बहुत आफ्शा करे ठीक है वेटेज किसको कितना मिलेगा और देखो मैक्जिम में आप 25 नमर का वेटेश प्राप्त कर सकते हैं तो वेटेश से काफी बेनी फिट मिलता है क्योंकि जो आरक्षित रहती है जो वेटेश होता है आपकी कितने नमबर है 300 नमर के पेपर आपके आगे माना 200 नमर और 25 नमर का आपको वेटेश मिलेगे तो 225 नमर आपके हो जाएंगे और 225 नमर में तो आपको मलब कहीं से कहीं फरक पड़ जाता है वहां पर मेरिट में ठीक है जो रहता है मलब जो रेंकिंग होती है उसमें काफी फरक पड़ जाता है आप पे वेटेश में अधिमान अंकल जिसको बोलते हैं ठीक है तो अधिमान अ कि एक का ही आपके पास यहां पर लगा सकती हो बहले आपका चार-पांस वेटेज इन में से अगर हैं आपके पास लेकिन आपका मानने कौन सा होगा एक होगा तो इंडेजल आइटम में परतम इस्थान पराप्त करने पर दुतिया इस्थान पराप्त करने पर दस चंग और प ऐसे स कर्द घजे को आफ इस सांट आल ंसे उसको आपकर से वेट्डेज के यहाँ पर डाल सकते हैं जो आ वहाँ से आप डारिक्ट स्रीकर्ट हें है जहां से आप कर सकते हों तो आपको करना बाकि उब बहते हैं वहां पर आप को सब्छा केंदर की बात करें तो इन परिक्शा केंदर में आप प्रसकते हो यह कुण सा आपका परिश्यक्तित इडरा आपको आपको अप्लाइब करना है मदल यह फोंब भरना है और इसको आप ने अप्लोड कर देना है ठीक है और बाकि अगर कोई भी हैं देखो działa फोरे फरिंट यहां से आप ले सकते हो फ्रिंट और यहांसे आप आपका 60 पिएट है है खेुंसरा और कोई एमअड का फोर्म अबहना चाते हैं जैसे करेंगे दोस्तों करते हैं आपको बीडियो पसंद आई यहाँ पर आज हमने आपको डेटेल्स बता दिया आपके कि बीड का और एमेड का कुमाओ उनिश्टी का फॉर्म आ चुका है और यहाँ पर इंटरस एक्जाम के बेस इस बार बीड में भी और एमेड दोजार बीस एक किसमें कुमाओ उससे कर दिये हैं तो आज से करते हैं आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक और शियर जरूर्टे का कमेंट वोक्स अपने राइस जरूर थे और ऐसी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्ट विशा तब तक दन्यवाद